नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel DP Akash vlog में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे Delhi police constable driver part 25 के बारे में। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना है क्योंकि वीडियो में काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। दोस्तों, वैकेंसी आपकी सितंबर के लास्ट मंथ तक नोटिस आ जाएगा, अक्टूबर में ऑनलाइन होने के पूरे पूरे चांस हैं, तो आपको अच्छे से तैयारी करनी है। वीडियो को अंत तक ज़रूर देखें और डेली एक वीडियो मिलेगा आपको इसी चैनल पे, तो आपको सारे वीडियो देखने हैं, एक भी वीडियो स्किप नहीं करना। अच्छी तैयारी करने के लिए चैनल से जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन के बटन को प्रेस ज़रूर करें, जिससे कि हमारी जो डेली वीडियो आएंगी उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। तो स्टार्ट करते हैं दोस्तों आज का पहला question, question number sixty eight. Gear लगाते समय आवाज़ होना या न्यूट्रल हो जाने का मुख्य कारण है। ऑप्शन ए गियर बॉक्स में तेल का कम होना, ऑप्शन बी गियर बॉक्स में तेल का ख़त्म हो जाना, ऑप्शन सी क्लच का गंदा होना, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो दोस्तों ये कह रहा है गियर लगाते समय आवाज़ का होना। देखा होगा जैसे गियर डालते हैं तो खट-खट की आवाज़ आती है और गियर खुद न्यूट्रल हो जाता है, मतलब निकालने के बाद भी, मतलब जैसे गियर डाला और गियर खुद निकल जाएगा और आवाज़ करेगा, तो वो किस कंडीशन में होगा? तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। गियर में तेल की कमी होना या तेल ख़त्म हो जाना या क्लच का ख़राब हो जाना, इस कंडीशन में गियर आवाज़ करने लगता है और खुद न्यूट्रल हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों सिक्सटी नाइन, भारी वाहनों में लगे प्रोपेलर सॉफ्ट के यूनिवर्सल जॉइंट सॉफ्ट को कितने डिग्री पर घूमने से सहायता पहुंचाते हैं? ऑप्शन ए तीस डिग्री, ऑप्शन बी चालीस डिग्री, ऑप्शन सी साठ डिग्री, ऑप्शन डी नब्बे डिग्री। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए तीस डिग्री, प्रोपेलर सॉफ्ट के यूनिवर्सल जॉइंट। तो दोस्तों जो ये जो प्रोपेलर सॉफ्ट होती है इसमें दो यूनिवर्सल जॉइंट होते हैं। ये क्वेश्चन आता है कि प्रोपेलर सॉफ्ट में कितने यूनिवर्सल जॉइंट होते हैं, तो प्रोपेलर सॉफ्ट में दो यूनिवर्सल जॉइंट होते हैं और एक होता है स्लाइडिंग जॉइंट। प्रोपेलर सॉफ्ट में एक स्लाइडिंग जॉइंट और दो यूनिवर्सल जॉइंट होते हैं। दोस्तों एक चीज़ और पूछी जाती है जो मोस्ट क्वेश्चन है कि प्रोपेलर सॉफ्ट किसकी बनी होती है, तो दोस्तों जो प्रोपेलर सॉफ्ट होती है वो स्टील की बनी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी, यूनिवर्सल जॉइंट का मुख्य कार्य है। ऑप्शन ए प्रोपेलर सॉफ्ट की रक्षा करना, ऑप्शन बी गाड़ी के घुमाव को के लिए अनुकूल बनाना, ऑप्शन सी प्रोपेलर सॉफ्ट को टूटने से बचाना, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। जो प्रोपेलर जो जैसे सॉफ्ट होती है यूनिवर्सल जॉइंट होता है उसमें प्रोपेलर सॉफ्ट में, तो यूनिवर्सल जॉइंट का क्या कार्य होता है? गाड़ियों को घुमाव के लिए अनुकूल बनाना और टूटने से बचाना, क्योंकि उसमें जॉइंट होगा तो जॉइंट से घूम जाती है आसानी से, वो टूटती नहीं है।
Next question seventy one, oil के आधार पर डिफरेंशियल के कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी चार। तो ऑयल के आधार पर डिफरेंशियल कितने प्रकार के होते हैं दोस्तों? इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी दो प्रकार के। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी टू, भारी गाड़ियों के डिफरेंशियल में कौन सा ऑयल प्रयुक्त होता है? Option B, option A C oil, option B hypo oil, option C micro oil, option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? Option B hypo oil. Next question है सेवेंटी थ्री, हाइपो ऑयल का नंबर क्या होता है? Option A ninety, option B one fifty, option C three hundred, option D six hundred. तो दोस्तों हाइपो जो ऑयल होता है उसका नंबर क्या होता है? Option A ninety. Next question है सेवेंटी फोर, फुट ब्रेक के पुर्जों में शामिल होता है। ऑप्शन ए मास्टर सिलेंडर एवं संबंध यंत्र, ऑप्शन बी व्हील सिलेंडर एवं संबंध यंत्र, option C brake hydraulic pipeline, option D उपरोक्त सभी। तो दोस्तों इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी फाइव, ब्रेक फ्लूइड भरा जाता है। ऑप्शन ए मास्टर सिलेंडर में, ऑप्शन बी व्हील सिलेंडर में, ऑप्शन डी ब्रेक ड्रम में, ऑप्शन डी हाइड्रोलिक पाइपलाइन में। तो दोस्तों जो ब्रेक फ्लूइड होता है वो किसमें भरा जाता है? ऑप्शन ए मास्टर सिलेंडर में। नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी सिक्स, निम्न में से किन स्थितियों में ब्रेक काम नहीं करता? ऑप्शन ए व्हील सिलेंडर के अंदर हवा का प्रवेश करने पर, ऑप्शन बी मास्टर सिलेंडर के अंदर हवा का प्रवेश करने पर, ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों स्थितियों में, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों स्थितियों में। व्हील सिलेंडर के अंदर अगर हवा भर जाएगी तो भी ब्रेक काम नहीं करता और मास्टर सिलेंडर के अंदर भी हवा भर जाएगी तो भी ब्रेक काम नहीं करता। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी सेवन, मास्टर सिलेंडर के भीतर निम्न में से क्या क्या रहते हैं? Option A piston, option B spring, option C washer, option D उपयुक्त सभी। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। मास्टर सिलेंडर के अंदर पिस्टन भी पाया जाता है, वॉशर भी होता है और स्प्रिंग भी पाई जाती है। ये चारों चीज़ मास्टर सिलेंडर के अंदर होती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंटी एट, हैंड ब्रेक का संबंध गाड़ियों के किस भाग से होता है? ऑप्शन ए अगले पहिए से, ऑप्शन बी पिछले पहिए से, ऑप्शन सी गाड़ी के चेचिस से, ऑप्शन डी उपरोक्त में से कोई नहीं। तो दोस्तों जब हम हैंड ब्रेक लगाते हैं तो कौन से पहिए जाम होते हैं? पिछले वाले। जो हैंड ब्रेक का संबंध किससे होता है? गाड़ी के पिछले पहियों से। इसका सही आंसर क्या होगा? Option B.
नेक्स्ट क्वेश्चन सेवेंटी नाइन, निम्न में से कौन सा ब्रेक मैकेनिकल टाइप ब्रेक है? Option A hand brake, option B foot brake, option C hydraulic brake, option D इनमें सभी। तो दोस्तों जो मैकेनिकल ब्रेक होते हैं वो कौन से होते हैं? Hand brake, option A. Next question है एट्टी, अगले पहिए के धुरा और एक्सिल के जोड़ को कितनी डिग्री के कोण तक मुड़ने लायक रखा जाता है? ऑप्शन ए 90 डिग्री के कोण तक, ऑप्शन बी 45 डिग्री के कोण तक, ऑप्शन सी 32 सही वन अपॉइंट टू डिग्री के कोण तक, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी साढ़े तेईस डिग्री के कोण पर, यानी thirty twenty three point five degree के कोण पर। Next question eighty one, steering gear box कितने नंबर का सी ऑयल भरा जाता है? Option A ninety degree, sorry ninety, option B two hundred, option C three hundred, option D six hundred. तो दोस्तों जो स्टीयरिंग गियर बॉक्स होता है उसमें कितने नंबर का सी ऑयल भरा जाता है? उसमें भरा जाता है ऑप्शन डी सिक्स हंड्रेड, मतलब छः सौ नंबर का सी ऑयल भरा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी टू, स्पीडोमीटर गाड़ी की चाल कितने किलोमीटर प्रति घंटा बताए तो उसे दूसरे से तीसरे गियर में डालना चाहिए? ऑप्शन ए दस से पंद्रह किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन बी बीस से पच्चीस किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन सी पच्चीस से तीस किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन डी तीस से पैंतीस किलोमीटर प्रति घंटा। तो जैसे स्पीडोमीटर यानी जो गाड़ी में मीटर लगा होता है, स्पीड बताता है, उसकी जो सुई होती है मीटर की वो पच्चीस से तीन के बीच में, तीस के बीच में आ जाए तो हमें तीसरा गियर डाल देना चाहिए। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी पच्चीस से तीस किलोमीटर प्रति घंटा। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी थ्री, स्टीयरिंग की खराबियों में निम्न में कौन कौन शामिल हैं? ऑप्शन ए स्टीयरिंग व्हील की चाल में अधिकता, ऑप्शन बी स्टीयरिंग का भारी चलना, ऑप्शन सी स्टीयरिंग व्हील में खटखट की आवाज़ आना, ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो दोस्तों जब स्टीयरिंग खराब हो जाता है तो क्या होता है, ये सारी कंडीशंस उसमें बन जाती हैं। स्टीयरिंग की चाल में भी अधिकता आ जाती है और स्टीयरिंग टाइट भी चलता है यानी भारी चलता है और आवाज़ भी करता है। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्टी फोर, निम्न में से किस स्थिति में स्टीयरिंग भारी चलने लगता है? ऑप्शन ए ग्रीस निप्पलों के सूखने पर, ऑप्शन बी सेक्टर सॉफ्ट के ढीला होने पर, ऑप्शन सी लिंकेज नटों के ढीला होने पर, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन ए ग्रीस निप्पलों के सूखने पर। जब ग्रीस निप्पलें सूख जाती हैं, मतलब निप्पल जो होती हैं ग्रीस वाली वो सूख जाती हैं यानी ग्रीस खत्म हो जाता है, तो स्टीयरिंग भारी चलने लगता है, मतलब टाइट घूमता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है 85 प्रत्येक मोटर वाहन स्टीयरिंग व्हील एक और कितना चक्कर तक घूम जाता है? तो इसका जो सही आंसर होंगे वो होंगे ऑप्शन ए एक चक्कर, ऑप्शन बी दो चक्कर, ऑप्शन सी ढाई चक्कर, ऑप्शन डी तीन चक्कर। तो जो हम स्टीयरिंग होता है किसी भी गाड़ी को, उसको कितना घुमा सकते हैं, यानी गाड़ी के स्टीयरिंग को कितना घुमा सकते हैं? ऑप्शन सी, सही जो आंसर होगा ऑप्शन सी ढाई चक्कर। गाड़ी का जो स्टीयरिंग होता है उसे ढाई चक्कर तक, मतलब ढाई बार घुमा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन होता है 86 स्पीडोमीटर गाड़ी की चाल कितने किलोमीटर प्रति घंटा बताए तो उसे तीसरे से चौथे गियर में डालना चाहिए। ऑप्शन ए 20 से 25 किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन बी 25 से 30 किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन सी 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटा, ऑप्शन डी केवल 40 किलोमीटर प्रति घंटा। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन डी केवल 40 किलोमीटर प्रति घंटा। 40 किलोमीटर प्रति घंटे की स्पीड पे गाड़ी पहुँच जाती है तीसरे गियर में, तो हमें चौथा गियर डाल देना चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन 87 गाड़ी के पहिए को एक और कितने डिग्री तक घुमाया जा सकता है? ऑप्शन ए 45 डिग्री, ऑप्शन बी 60 degree, option C 90 degree, option D 120 degree. दोस्तों पिछले क्वेश्चन में बताया गया था, पूछा गया था कि गाड़ी का जो स्टीयरिंग होता है उसे कितना घुमा सकते हैं, मतलब ढाई चक्कर, और इसमें पूछ रहा है पहिए को कितने डिग्री तक घुमाया जा सकता है, तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए 45 डिग्री। नेक्स्ट क्वेश्चन है 88 ड्राइवर को निम्न में से क्या ध्यान रखना चाहिए? ऑप्शन ए इंजन बोनट के अगले मध्य भाग पर, ऑप्शन बी बाएँ पहिए के सड़क के मध्य भाग के किनारे पर, ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों। जैसे ड्राइवर जब गाड़ी चलाता है तो उसको कहाँ ध्यान रखना है, मतलब जैसे मेजर नहीं कर पाते कि हमें गाड़ी चलाते हैं कहाँ ध्यान रखना है जिससे कि हम केयरफुल गाड़ी चलाएँ, तो उसका सही आंसर होगा उपरोक्त दोनों। इंजन के बोनट के अगले मध्य भाग, जैसे गाड़ी चलाने तो आगे बोनट होता है, बोनट जिसमें इंजन होता है, इंजन को इंजन वाले पोर्शन को बोनट कहते हैं। जैसे कार का बोनट हो गया, जो इंजन वाला पोर्शन होता है उसके मध्य में देखना है, और जो हमारे लेफ्ट हैंड का पहिया होता है उसके सड़क के मध्य भाग में, मतलब दोनों के बीच में। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी उपरोक्त दोनों। नेक्स्ट क्वेश्चन है 89 डायनामो द्वारा बिजली उत्पन्न करने की गति की जानकारी मिलती है। Option A electrometer, option B ampere meter, option C manometer, option D speedometer. तो दोस्तों पता होगा जो विद्युत धारा होती है या उसकी जो गति होती है, बात एक ही है, गति कह लो या धारा, तो विद्युत धारा का जो मात्रक होता है उसे क्या किससे नापते हैं? एम्पेयर मीटर से। तो इसका सही आंसर होगा option B ampere meter. Next question है 90 बैटरी और डायनामो के मध्य लगे कटआउट का क्या कार्य है? ऑप्शन ए डायनामो से उत्पन्न विद्युत करंट को नियंत्रित करना, ऑप्शन बी बैटरी के अधिक खर्च को नियंत्रित करना, ऑप्शन सी उपयुक्त दोनों।
तो जो डायनेमो के मध्य कटआउट लगे होते हैं उनका क्या काम होता है? उनका काम होता है ऑप्शन सी, उपयुक्त दोनों। मतलब डायनेमो से जो उत्पन्न करंट है उसको नियंत्रित भी करेगा और खर्च के को भी नियंत्रित करेगा, अधिक खर्च ना हो इसलिए। मतलब उसका जो काम होता है डायनेमो का वो होता है, कटआउट का जो काम होता है वो होता है कंट्रोल करना, बिजली के करंट को भी कंट्रोल करता है और उसकी पूर्ति को भी कंट्रोल करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 91, डायनेमो में कितने सर्किट होते हैं? ऑप्शन ए तीन, सॉरी ऑप्शन ए एक, ऑप्शन बी दो, ऑप्शन सी तीन, ऑप्शन डी एक भी नहीं। तो दोस्तों जो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी तीन, डायनेमो में तीन सर्किट लगे होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है 92, कभी कभी सेल्फ लगाने पर कर कर जैसी आवाज़ का क्या कारण है? Option A flywheel ring gear के दांतों का कटना, ऑप्शन बी बेंडिक्स पिनियन का दांतों का कटना, ऑप्शन सी बेंडिक्स पिनियन और फ्लाईव्हील रिंग गियर का संयोग न होना, ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो दोस्तों जो सेल्फ लगाने पर कर कर की मतलब खच खच जैसी भी आवाज़ आती है, आपने देखा होगा गाड़ी लंबा खींच के ले जाती है और स्टार्ट नहीं हो पाती, तो वो किस कंडीशन में? ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। फ्लाईव्हील रिंग गियर के दांतों का कटना, बेंडिक्स पिनियन के दांतों का कटना, बेंडिक्स पिनियन और फ्लाईव्हील रिंग गियर के संयोग का न होना, इन कंडीशन में गाड़ी सेल्फ लगाते टाइम कर कर की आवाज़ करती है, स्टार्ट नहीं हो पाती इस कंडीशन में, बस आवाज़ करती रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 93, गाड़ी की ढाल बढ़ने पर, गाड़ी की चाल बढ़ने पर ही रोशनी का बढ़ना बैटरी की किस स्थिति को दर्शाता है? ऑप्शन ए कमजोरी, ऑप्शन बी कम चार्जिंग, ऑप्शन सी कमजोर सर्किट, ऑप्शन डी इनमें से सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन ए कमजोरी। जैसे बैटरी की जो क्षमता होती है वो कमज़ोर हो जाती है तो क्या होता है, जैसे एक्सीलेटर देते हैं, एक्सीलेटर ज़्यादा दे दिया तो स्पीड तेज़ हो जाती है, तो बैटरी की चाल से जो लाइटें होती हैं उसकी रोशनी भी तेज़ हो जाती है। जैसे आपने देखा होगा बैटरी कमज़ोर है और एक्सीलेटर कम स्पीड पे चल रही है गाड़ी, तो जो लाइट होती है वो कम जलती है, और एक्सीलेटर ज़्यादा कर देते हैं, तेज़ चलाने शुरू कर दें तो थोड़ा सा लाइट की जो स्पीड होती है मतलब लाइट तेज़ जलने लगती है। वो किस कंडीशन में? बैटरी के ख़राब होने की कंडीशन में, बैटरी में पावर नहीं रह पाती, बैटरी कमज़ोर हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 94, गैस वेल्डिंग में प्रयुक्त गैस है। ऑप्शन ए ऑक्सीजन व एथिलीन, ऑप्शन बी ऑक्सीजन और हाइड्रोजन, ऑप्शन सी ऑक्सीजन व एसिटिलीन, ऑप्शन डी एसिटिलीन और हाइड्रोजन। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी ऑक्सीजन व एसिटिलीन। दोस्तों ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये ड्राइवर में तो आएगा ही आएगा, ये क्वेश्चन कई बार जीके में भी पूछ लिया जाता है, साइंस में जैसे कोई भी पेपर होता है उसमें जीके आती है तो ये क्वेश्चन जीके में भी पूछ लिया जाता है, इसलिए ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 95, बसों के फर्श में प्रयुक्त की प्रयुक्त लोहे की गैल्वेनाइज चादर पर किसकी परत चढ़ी होती है? ऑप्शन ए एल्युमिनियम की, ऑप्शन बी जस्ते की, ऑप्शन सी शीशे की, ऑप्शन डी टिन की। तो दोस्तों जो गैल्वेनाइजेशन की परत चढ़ती है वो किसकी होती है? जस्ते की। जस्ते को जिंक भी बोलते हैं, जिंक। नेक्स्ट क्वेश्चन नाइन्टी सिक्स, बसों के अचानक रुकने पर बैठे यात्री आगे किस नियम के कारण झुक जाते हैं? ऑप्शन ए जड़ता का नियम, ऑप्शन बी न्यूटन का तृतीय नियम, ऑप्शन सी प्लावन का नियम, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो देखा होगा दोस्तों, जैसे बस अचानक से रुकती है या ब्रेक लगते हैं तो आगे की तरफ झुक जाते हैं, वो क्या है? ऑप्शन ए जड़ता का नियम। इसका दूसरा नाम भी होता है न्यूटन का प्रथम नियम, न्यूटन का फर्स्ट लॉ। तो ये ध्यान रखना है दोस्तों, ये फिजिक्स का क्वेश्चन है, इसमें भी पूछा जाएगा और जीके में भी पूछा जाता है। नॉर्मली जो जीके आती है उसमें भी पूछ लिया जाता है कि जड़ता का नियम का दूसरा क्या नाम है, तो उसका क्या है? न्यूटन का प्रथम नियम। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी सेवन, सीएनजी का पूरा नाम क्या है? Option A compressed natural gas, option B compact natural gas, option C carbon natural gas, option D इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों इसका जो सही आंसर होगा वो होगा option A compressed natural gas. Next question है नाइन्टी एट, निम्न में से कौन सा ईंधन सबसे कम प्रदूषण करता है? Option A petrol, option B diesel, option C gasohol, option D N C N G. तो दोस्तों जो सबसे कम पॉल्यूशन करता है वो कौन सा होता है? ईंधन सी एन जी, जो आजकल चल रहा है ज़्यादातर, इससे पॉल्यूशन नहीं होता, बहुत कम पॉल्यूशन होता है। और जो डीजल पेट्रोल होते हैं उसकी अपेक्षा दस परसेंट ही पॉल्यूशन करता है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्टी नाइन, सी एन जी को वाहनों में ईंधन के रूप में भरने के लिए कितने किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर तक दबाया जाता है? ऑप्शन ए सौ से डेढ़ सौ, ऑप्शन बी डेढ़ सौ से दो सौ, ऑप्शन सी दो सौ से ढाई सौ, ऑप्शन डी ढाई सौ से तीन सौ। तो जो इसका सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन सी दो सौ से ढाई सौ। सी एन ये क्या पूछ रहा है? ये कह रहा है कि जब ईंधन में हम सी एन जी भरवाते हैं ना, तो कितने किलोग्राम प्रति वर्ग सेंटीमीटर जो हमारा प्रेशर होता है, कितना प्रेशर तक गैस आ रही है, तो वो है दो सौ से ढाई सौ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हंड्रेड, सी एन जी पर्यावरण के अनुकूल है क्योंकि यह एक रंगहीन एवं गंधहीन गैस है। ऑप्शन बी यह हवा में हल्की है। ऑप्शन सी यह कम प्रदूषण पैदा करती है। ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर होगा दोस्तों वो होगा ऑप्शन डी उपयुक्त सभी। जो सीएनजी गैस होती है वो रंगहीन और गंधहीन भी होती है, हवा से हल्की भी होती है और सबसे कम प्रदूषण करती है।
इसलिए इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। तो दोस्तों ये थे आज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आई हो, क्वेश्चन अच्छे लगे हों तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करना तथा चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।